नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपका मेरे चैनल काव्या हिंदी चैनल में ör्टिके परतन में Krise तो क्यों सीसे आपके चैनल के मेरे मेरे फ़र्दिचल नमस्कार्थُ M further. बर्तन लेने चाहिए और कौन सी मिट्टी के बर्तनों को अवाइड करना चाहिए और मेरे साथ एक जो इंसिटेंट हुआ है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूगी कि मिट्टी के बर्तनों को यूज करने से पहले क्या करना चाहिए तो वो भी मैं सब आपके साथ शेयर करूग अगर बरतन में खाना बनाएं तो उसके साइड इफेक्ट्स होते हैं वो हमारी जो है स्वास्ती के लिए भी हानिका रख होता है पर मिट्टी जो होती है वो हमारे लिए बहुत ही लाबदायक होती है तो मिट्टी के बरतनों में खाना बनाना हमें चाहिए तो यही सब सोच के कि एक बढम पह्त से पहले मैं के सकते है गैसक दीजेशक मैं समेस कुछनल में दिखा देले है कि मेरे पास मिट्टी का गहुंद है एक एक पानी घड़ा है जो कि हम बें पाद की नहीं पीती हूं पानी ही नहीं करती है stupid जाती हम फरीज का पानी पीली हैं जटना को फ्रीजू का पानी का साथ इ unjust लाकारी हो तोर आज़ती फृर अपकी onda या दरना कहते है था रहे रहा हम क्रुल हाद में बटाती हूं कि मैंने कर्ड जमाने के लिए यानीर हांडी काहले हनादी काहले है कर्ड स्था mainly 14 चालियर मैं जो इस बहुता हम प्रश्री देखानी मुट्टी हूं जो का के लिए जमता है और इसके बाद मेरे पास एक कड़ाई है जिसमें मैं सब भी बनाती हूं तो यह कड़ाई वहाँ पे एक ब्लैक कलर की भी थी और यह एक यह कलर था तो मैंने इसी ब्राउन मिट्टी का ही लेना से ही दमजा आप देख सकते हैं एक ऐसी चिकनी हो चुकी है इसको यूज करते करते पीचे से भी आप देख सकते हैं क्योंकि बर्न हो गई यह ऐसी हो मैंने तो और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूं मेरे पास एक पानी का बॉटल है देख सकते हैं आप इस पे बहुत सुंदर सी डिजाइन बनी वी है और एक मेरे पास यह जग है पानी का इन में भी पानी बहुत थंडा रहता है और दिन भर जितना भी हमें पानी पीना ह मंत्के में ले लेते हैं तो पानी भी ठंडा मिलता है मिट्टी के बरतन जब भी आप पानी अगर आप ले रहे हैं चाहे जग हो जाए BOTTLE हो जाए मत्का हो उसको कभी भी DAL के नहीं धोना चाहिए उसको मलमल की जो कपड़ा होते हैं सब शोकड़ निकाल लो और फिर उसको आप एक जो पानी पीने वाले बरतन हैं उनको आप चाहो तो एक घंटे के लिए पानी में डुबा कर रखें या पानी उसमें भरके रखें तो जितना भी उसको सोखना होएगा या जितना भी करना होएगा वो सोख लेगा पानी के बरतन को एक घंटे पर मेरे क अच्छे से इस मिट्टी को चौप बना हो जाये पानी का तो इसलिए मैंने उनको वन नाइट के लिए जग को और इस बॉटल को पानी में रखा था था पानी के मटके को मैंने रात को धो के भर के रख दिया था तो सुबह तक मतलब जो रात को मैंने फुल भरा था तक उसका हो गया था तो फिर नेक्स्ट वह निकाल के फिर उसको भरा तो अब हलकी फुलकी मटकी में से थोड़ा पानी निकलता है जो कि हर मतकी में से निकलता है और वह पानी बहुत अच्छा थंडा करती है जो मतकी है तो उसमें जो छोटी चोटी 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 पोर्स कि रखा था बात आती है खाने के बड़तन की. खाने के बड़तनो को हमें 40 हौटे के लिए कम प्विगों के रखना चाहिए. चाहिए आप उस में कुछ बना रहे हो चाहिए आप खाने की Чीज जो भी है जो अबズाव करती है वह चीज अगर आप तो कम से कम 24 गंटे भिगोना चाहिए नहीं तो क्या होगा कि क्योंकि मैंने फर्स टाइम यूज किया था तो मेरे को इसका ध्यान नहीं था कि इसको कितने घंटे के लिए मैंने एक गंटे के लिए इसको भिगो के और दो के और मैंने इसमें सबजी बना ली ती तो उस दिन इ जैसे उस सबजी में स्मेल चली गए थी मुझे लगा यह क्या हो गया मिट्टी का बड़तन है इसमें यह समेल क्यों आ रही है मैं नहीं कर बाई फिर मैंने मेरी जो जिठानी जी है वो मिट्टी के काफी चीज यूज करती है तो मैंने उनको कॉल लगा और पूछा कि अभी य तो मैंने चीजल चीजे साथ हिलाए में और तो मैंने ईसको घर्म होई तो चीज हो मैंने इसको अब क्या हो सकता है मैंने दो बार बना ली थी फिर मैंने इसमें गरम प्वालो मैंने इसमें गरम पानी पक्वालो कुझते हैं कि कुंभार बी ही कहते हैं कि अगर ऐससा कभी हो जाए कि आप सबजी बना रहे हो और frequently हम सबजी बना रहे ढंक से नहीं दूला और सबजी में समेल हो रही है तो आप क्या करो इसको आप इसमें गरम पानी से या तो दोलो या इसमें गरम पानी उबालो तो फिर मैंने इसमें क्या किया इसके अंदर पानी डाला और इसको अच्छे स त्यश्म आणि पराउन și मैं जब दिन तक दाउना भानी कई और रखा आज पता को सफूर में 3 तो आदेन आढ侈 सोगा था। यहाँ थो त्लों अज़िक युद्स आप दूए से रूंसमे निकुना में हेँ है अगर खाने में आएका तो आप जया तो इसलिए जये ज़म कमें से जयाए ili तो मैं मिट्टी के जित्ते मेरे बढ़ते हैं, मैं सब को जयेल से क्लीन करती हूं, बार यूज करती हूं तो ऐसा फिर मैंने इसमें किया और अब इसमें सब्जी बनाते ये ऐसा होगी कि एकदम चिकनी होगी है इसमें सब्जी भी नहीं लगती है और नहीं अब इसमें तेल की स्मेल है तो अगर आप भी बिट्टी का कोई बटन तो कम से कम उसको चॉइस गंडे के लिए पानी में उसके बाद उसको धोगे फिर आप यूज करें और ये जो हांडी है इसमें हम दही जमाते हैं तो इसमें भी क्या होता है जो हम दही जमाते तो उसमें भी क्या गी की स्मेल हो जाती है जो मखन मखन दही का होता है तो उसको भी आप गरम पानी से धोएं और अगर आपको मिट्टी के बड़तन यह है कि हमारे दादी नानी यूज करते थे हम alleine को पता मिट्टी के बड़तन को कभी हार डाल की जो पीने वाले बड़तन二 सी कुछ एसा उनको मिरको था इसका मिरको सबस्क्राइब आपके चीज़ में पता है तो फिर मेरे प्राइब वे समझ के फेके ना करें उन्हें गरम पानी करें उनको अबाल लीए अच्छे से पानी को तो आपकी जितना ऊयल और जितना भी पुराना यह गी है वो सारा निकल जाए और फिर आप उसको दुबारा से मित्टि के बरतन कोशिश करें कि आप अपने लोकल मार्केर से यदा कुम Hence Teamि कुमहारे से ही लें क्यूंकि मित्टि के बरतन क्या है मौल्स में मिल जाएंगे आपको ब्रेंड-डड़ die शैप मिल तो उसमें उस बर्तनों में क्या था कि फिनिशिंग बहुत अच्छी और इतनी शाइन थे मतलब जैसे यह बॉटल आपको रफ सी दिख रही है ना कि इसमें कहीं पे आपको यह दिखेंगे जैसे यह बनावा है कहीं पे यह ऐसे ख्रॉच का निशान है या कहीं पे कुछ है कह बर्तन में फिनिशिंग नहीं होगी वह आपका बर्तन प्याँ हएगा जो कुंभार बनाएगा क्योंकि कुंभार है एक जैसी चीज नहीं बनती उसके पास कोई बाटल च्छोटी होएगी कोई बाटल थोड़ी लंबी होएगी कोई कैसा डिजाइन होएगा किसी में हाथ के निशान प्रिंट पने वे रहेंगे तो वो होती है प्योर की प्योर है वो और इस तरीके की रफ होएंगी वो ऐसा नहीं है कि इन में को कलर नहीं कियावा इसमें शाइन नहीं है कहीं पर भी रफ जो होएंगी वो प्योर खुंभार की होएगी आपको मॉल्स में या किसी ऐसी ब्रैंड में अगर आप लेंगे तो उनमें कैमिकल यूज होता है तो उस मिट्टी के बरतन में आप चाहे पानी पी हो चाहे खाना बनाओ तो वो अगैन आपके लिए नुकसान दाय क्यानी हानी कारक हो सकता है क्योंकि उनको एक ही तरीके से बनाने के लिए उनमें कैमिकल यूज होरत यूज होरत पयंट कीया जाता है उनमें और बहुति कैमिकल यूज क्यों दिखे तो इस तरीके कि अगर आपको किसी मॉल से या किसी ऐसी शॉप से अगर मिट्टी के बटन लेने जा रहे हैं या ले चुके हैं तो वो यूज मत करें कि वो हर को परफेक्ट एकी साइज दे कोई साइज में उसके हांडी बड़ी होएगी कोई बॉटल छोटी होएगी कोई में कुछ होएगा और किसी में प्रिंट्स बने होएंगे अगर आप देख सकते हैं यह जो कड़ाई है इसमें यहाँ पर हाथ के निशान छपे हैं तो केमिकल वाली मिट्टी को यूज करने से अच्छा है कि आप स्टील में ही बनाए और अगर आप मिट्टी के बरतन यूज कर रहे हैं तो अपने लोकल मार्केट से या कुंभार से जाके ही लें पहचान मैंने आपको बता दिये कि बहुत से रॉफ होएंगे और कोई भी जो ह आप देख लेना कुंभार के पास जाके कोई भी बॉटल आपको एक जैसी एक सरी सी नहीं दिखेगी एक सार नहीं होईगी कोई डिफ्रेंस होएगा जग ले ले चाहे आप घड़ा ले और सब पे आपको कुंभार के प्रिंट के निशान रहेंगे रफ होएंगे और इस त आप पानी पीते हैं तो आप कोशिश करें कि या तो उस पे नल लगवा लें क्योंकि मेरे पास है जो नल वाला है ताकि आप नल से उसको ओपन करके पानी निकाल सके बार बार मटकी के अंदर हाथ ना डालना पड़े क्योंकि हाट डालने से फिर स्मैल हो जाती या फिर इसे पानी गंदा भी नी रहेगा और नल है तो बैस्ट है तो मैंने अपने मटके में नल लगवा रखा है ताकि आपको नीचे ग्लास रखे आराम से आप उसमें पानी निकाल सकें और नहीं आपका नल कोई ऐसा है तो आप डंडी वाला लोटा ही और फ्रेंड्स एक चीज औ हम जावा बोलते हैं तो स्टील वूल से आप ना धूएं क्यों कि अगर आप रगड़ोगे तो मिट्टी जो है वो सारी निकलनी शुरू हो जाएगी तो आप सॉफ्ट स्पंज वाला जो रहता है उसी से ही आप उसमें लिक्विड सोप डाल के धूएं तो मिट्टी के बट अगर आपको वही प्रॉबलम है कि इसमेल आ रही है तो आप पानी इसमें उबाल सकते हैं बट्टी के कोई भी बरतन को सॉफ्ट स्पंज वाले पैड से ही तो फ्रेंड्स मिट्टी के बरतनों को लेके मेरे को आपको आपको अवैर करना था कि मार्केट में ऐसे भी बरतन जो शाइनी हैं देखने में बहुत सुंदर हैं बहुत अट्रैक्टिव लगते हैं बट वह हमारे सेहत के लिए अच्छे नहीं है क्योंकि मेरे को लगा कि अगर मैं वह वैसा ले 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 ती उस टाम पे मैंने गौर नहीं किया था मुझे लगा कि जर वह बरतन इतने रफ से हैं जो मैंने दो पहले ले आई थी और बाद में मेरे को बाटल लेनी थी तो मैंने मॉल में देखा तो मुझे लगा कि चलो मॉल में देखा तो इतना शाइनी और ऐसे ही लग रहा था तो मुझे लगा कि ये बरतन जो हैं वो काफी शाइनी है और जो मेरे पास हैं वो काफी रफ से हैं तो मुझे लगा कि इनमें जरूर केमिकल यूज हुआ हरेगा क्यों क्योंकि उनमें शाइनिंग था और सारे बरतन एक ही शेप में थे सब कुछ ऐसा पॉफेक्ट दिख रहा था और वो मजबूती देखने के लिए भी उतमें था बहुत ज़्यादा हाड है तो मुझे लगा ये तो कुछ तो गड़बड है इसमें तो मैंने वो बॉटल देखके वापस रख दी मैंने और फिर मैं वापस अपने वोई लोकल मार्केट में जब गई तब वहाँ से बॉटल और ये जग लेके आई पर प्यॉर लेके आई तो ये चीज मेरको आपको शेयर करनी थी कि ताकि आप भी ध्यान रखें कि अगर ऐसी कोई चमकने वाला मिट्टी का बड़तन आपको दिखे तो आप बिलकुल ना ले आप कुमभार वाले जो रफ दिखते हैं बट वो अच्छे हैं दिखने में भले ही वो अच्छे ना हो बट वो आपके हैल्थ को कोई इशू नह नहीं देंगे तो आप ऐसे ही बड़तन लें जो की कुमभार बनाता है तो अगर मेरा वीडियो या अगर मेरी जानकर या आपको थोड़ी सी हैल्फुल रही हो या आपको कुछ भी इसमें अच्छा लाइक कर दें शेयर इसको ज्यादा ज्यादा करें ताकि ज्यादा लोग इस वीडियो को देखके अवैर होएं और ध्यान रखे मिटी के बरतन लेते वक्त और सब्सक्राइब जरूर कर दें अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो और बैल आइकन को हिट कर दें ताकि आने वाले वीडियो को नौटिफिकिशन सबसे पहले आपको मिले फिर मिलती हू एक नए जानकारी और एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई फ्रेंड्स